नमस्कार मैंूं डॉक्टर एंकेश्णा और आपका हमारे चैनल में स्वागत है आज हम लोग बाते करेंगे इस लॉकडाउन और कोरोना से जो हम लोग घर में बंद हैं इसका प्रभाव जिस तरीके से हमारी आँखों पर पड़ रही है इसके संदर्ण में यह बात आज बिल आठों पर पड़ रही है तो बात यह है कि किस तरीके से हम लोग अपने आठों को बचाएं चुकि यह हमारी सरीर की सबसे बहमुल्य घरोहर है और हमारे ब्यक्तित्तों के लिए प्रम आवस्यक भी है तो आज मैं आपको तीन होमियोपैथिक दवा बतलाने जा रहा हूँ जो बिल्कुल हानी रही है और जिसका प्रियोग करके हम अपने आठों को बिल्कुल स्वस्तर रख सकते हैं आईए इन दवाईयों को समझ लेते हैं मैंने बोर्ड पर यहां तीन दवा के बारे में लिखा है पहली दवा है रूटा थाटी थाटी रूटा की पॉटेंजी यानि की पावर है दूसरी दवा है रस्टाप्स थाटी और तीसरी दवा है सिनेरेरिया मारेटिमा जो आईड्रॉप है यह डॉक्टर रैक्वेक के कम समझ लेते हैं आप रूटा थाटी को दो बूंद तू ड्रॉप्स एक चम्मस ठंडे पानी में डाल कर सुबह दो पहर और साम को ले इसे प्रकार रस्टाप्स को भी दो बूंद एक चम्मस ठंडे पानी में डाल कर सुबह दो पहर और रात को ले अब ध्यान दें इन आधे घंटे पहले या आधे घंटे के बाद करें और सिनेरेलिया मारिटामा जो जर्मन कंपणी डॉक्टर रेकवेट की आई ड्रॉप है आप इसका दो बूंद टू ड्रॉप्स सुबह और राप को दो बार अपनी आँखों में डावें आप जब इन तीनों दवा का सेवन करेंगे तो आप पाएंगे कि यदि आपका आँख प्रभावित हुआ है तो इसकी रिकभरी बहुत फास्ट प्रावंद हो गई है और आपकी आँखी अधी स्वस्त है फिर भी बहुत अधिक टेवी मोबाइल लैप्टॉप कंप्यूटर का प्रियोग कर रहे हैं तो आपकी आखे बिल्तुल स्वरक्षित रहेगी आई इत्वा इन दवा के डिटेलिंग को समझ लेते हैं रूटा ठाटी रस्टॉक्स ठाटी इन दोनों का काम क्या है रूटा ठाटी ए ऐसे सिलाई गुनाई कड़ाई आधी तो इस प्रकार रूटा ठाटी आपके लिए काफी लाब दायक होगा रस्टॉक्स ठाटी रस्टॉक्स ठाटी एक ऐसी अधूत दवा है जो आप इसे कह सकते हैं कि पॉली क्रेस्प दवा है धेर सारे बीमारियों में लक्ष्णान उस इसका प्रियोग किया जाता है लेकिन यहां पर यदि किसी भी ऑर्गन का जो हमारे सरीर के हैं उनका बहुत अधिक प्रियोग किया जाता है चाहे वह आंख हो या हाथ हो पैर हो या कोई भी अंग है जिसका बहुत अधिक प्रियोग किया जा रहा हो तो उसके ठाकान को रिक आइड्रॉप है जो सोस्त व्यक्ति भी आँखों में डाल सकते हैं इसका प्रियोंकर यही आज का हमारा टॉपिक था और काफी रेलेवेंट टॉपिक है इस लॉकडाउन के दारान या कोरोना महमारी के दारान और मुझे लगता है हर व्यक्ति इससे ग्रोशित हैं और आपको भी यह दिये टॉपिक पसंद आया हो बहतर लगा हो तो आप इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें एक लाइक भी करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें आपने इस वीडियो को देखा इसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद फिर म हो तो में करता इस वीडियो करें से भी करें संद द देख Without you